तबरेज हाश्मी के नाम से याद करती है, इस शेर के साथ मैं हमका इस्तक्माल करना चाहता हूँ, कि इश्ट जब ढूब गया हुसन की गहराई में, बन गया ताज महल एक ही अंगराई में असलाम अलेकुम, मुझाहिद हसनन हवीरी साहिब जिस तरह से निजामत कर रहा है, मुझे लगता है, कि अनुवर जलालपुरी साहिब की भरपाई हो चुकी है, एक बार मुझाहिद भाई को जो जोरदार तादिया हो जाए, मैं पढ़ता हूँ, श्राइब मौतरम हारूल साह माजिद भाई, निरंजन, जिस्री जी और नश्टर भाई उनकर तमाम कर विक्कुल आगे सब में बैठे हुए हैं, और बहुत पहर से आपने सुनने तो मौहन भाई बहुत अच्छा माहल बना करके कहा है, अभी शंकर साहब बाकी है, चांदली बाकी है, असर बस्तवी साह शेहकार खुदा के दूनों है एक पेड के फल सुर्मा का जल दोनों है आँखों की जेबाईश का है हम तो अग में ब्राइश करेंगे दोनों की अजमत को सलाम अर दोनों मन की प्यास बुझाएं, दोनों मन की प्यास बुझाएं, जमजम हो या घंगा जाएं ये है तबरेज आश्मी, सिरांचर का उढ़ता हुआ शाय, अच्छा शेर और अच्छा शाय अच्छा है तबरेज आश्मी प्यास बुझाएं, जमजम हो या खाजा जाएं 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 कि दूनों है शहकार खुदा के दूनों है एक पेर के फल, सुर्मा का जल दूनों है आखों की जैबाइश का हल हम तो तबरेज करेंगे, हम तो तबरेज करेंगे, दोनों की अजमत को सलाम और दोनों मन की प्यास बुझाएं, जमजम हो या खाजाएं जमजम हो या गंगा जल आपके देखा होगा, एक तरफ निरंजन सिंज तश्रीफ फर्मा है और एक तरफ हारुम साहिब हमारे तश्रीफ फर्मा है, गंगा जिन जमनी तहजीव का ये घहवारा सीमान चल की बस्यों से जो पैगाम कूँ ङाता है पूरे हिन्दस्तान को मैं सोचता हूँ जब छुनाओ उपिशंच की वादियों के मैरे भाई हसनन हभीब साहरी की निगाहत नहीं के सीमान चल वाले क्या फैसला लेते हैं स्रीमान चल की भाईचारगी का मिसाल ये है कि यहाँ पर अगर किसी हिंदू के घर में किसी की माथ होती है गर्चे हम मुसल्मान भाईजलाने में शामिल हो या ना हो लेकिन मर्गट के कनारे खरे होकर क्या आसू जरूर बहाते हैं क्या बात है यावाला स्रीमान चल का शायर हो और स्रीमान चल की बात हर मुशायरे में करता हूँ इंदौस्तान के किसी भी हिस्से में जाता हूँ पिछले अग्स्त में हसनेन हभीबी सहथ एक सहलाब आया बहुत सारे लोगों को बेगर कर दिया बचार मिसरे वहां से खुड़ता हूँ लगी तबरेज भाई कि इतने शायरों की जिन्दगी बन गई वह इसी सहलाब के बहान है और इसमान चल में जब तक निरंजन सिंग जैसे लोग और हमारे तैनालन बिरागी जैसे लोग और हारूम दसीर जैसे लोग मर्जूद रहेंगे सीमान चल की वादियों में कोई कुछ भिगार नहीं सकता यहां की भाई चार्गी को कोई मिटा नहीं सकता वसीम रिज्वी कैसे लोग जब मदर्सों पर आतमबाद का अट्टा कहता है मदर्सों को बंद करने की बात करता है पीता है चाए चड़ गया नशा अभीम का पीता है चाए चड़ गया नशा अभीम का अभीम का हिस्सा बना हुआ है वो भगवाई तीम का हिस्सा बना हुआ है वो भगवाई तीम का खुश दीन मदर्सों पे है की चड़ उचान के खुश दीन मदर्सों पे है की चड़ उचान के ईमान दुकी चुटा है कमीने वसी मुटा अगराद आपके चुटा है कमीने अगराथ आपके गुजारीश है की कोई बात नहीं है वहाँ रजाकार मौझूद है कोई बात नहीं है आप से मेरी रिक्मेश्ट है कि बहर जाए कि भी बात नहीं है परसात अबारे साहज तमां पहुंज रहा है आप तमां तर लोग केमरी केमरा की नजरों में है और सीसी टीवी फोटेज हर तरह से और इतना बड़ा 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 मुशाहिरा मीडिया के लोड है हमारे भाई मुजीव साहिब मुंबल से आया है एनेश टीवी वाले है और मुशायरे को आखरी मुशायरा आखरी पराव को पराव ना करें अभी शंकर भाई को सुनना है असद बस्तवी साहिब को सुनना है चांदनी शबनम साहिब जा भी सकती है अब इससे बड़ा मैं वलिल कोई नहीं दे सकता आप बैर गया भाई अगरा बढ़े अच्छे लोगे बढ़े सच्चे लोगे बैर गया भाई यह सब रहना है चुरू करें इंशाल्ला भाई आप बैर जाए बिल्कुत तो लोग सब दोजवाल लोग हैं मैं आप लोगों पर सीवान चल पड़े नजम में बहुत बहतरी नजम मैंने कही है वो नजम आपको पहुचाओंगा इसलिए पहुचाओंगा कि यहां पर मुझी मीडिया है इसके जरीये से पूरी दुनिया को दिखाना है कि सता का वो खिलाडी है जब फर्द हो गया कि सता का वो खिलाडी है जब फर्द हो गया सता का वो खिलाडी है जब फर्द हो गया क्या साहब से मिलके उसका लहू सर्द हो गया साहब से मिलके उसका लहू सर्द हो गया शनवा काईस के उससे लाब बत बाहरी जिंदगी इदे और मुखिया उधर पिहार का पे तर्द हो गया जिंदगी इदे और मुखिया उधर पिहार का पे तर्द हो गया जिंदगी इदे और मुखिया उधर पिहार का पे तर्द हो गया दोस्तों मेरी मा बेने यहां पर तश्रीफ परमा है और बहुत तर्द से रात के एक बज़ गया है लेकिन यह मेरी मा बेने यहां पर मुझूद है मुझाहिद हसनान हभीबी साहब आपने देगा अगा पिछले दिनों नालंदा में एक ही घर में दो आईयस बनी है बेदिया बिहार की और सीमामचल में पाच ऐसी लड़किया यूपियसी एकशार के पास की बिहार के लिए बहुत बड़ी उत्तर्दी है और बिहार की बेटिया आगे मर रही है कि चार में से बढ़ता हूँ इन बेदियों के अब हवाले से हैं कि आगे चले की सबसे सावाई प्यार की ठारत की हो कि शान ये लक्ष्मी पिहार की आए के मिलकर निकी दगर में पिछाए फूल आकाश छूने निकली है बेटी पिहार की आधना है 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 आधना आकाश छूने निकली है बेटी पिहार की यह है बहादरों की धर्ती पिहार यह बहादरों की धर्ती पिहार की बलाले उनको क्या बड़ शीमानचल की बदहाली आपने देखा होगा कि सीमानचल में बहुत गरीबी है पहुत बेबसी है जहालत है और अत्मल चिल्ला चिल्ला करके कह रहा था कि जामिया मिलिया के एक स्टुडेंट मेरे दोस्त है फैसल वो मेरे अशार को नहीं समझ पाता है यह जामिया की बेजदती है एक तरह से लेकिन मैं आपको बता दू कि स्रीमांचल की वादियों में उर्टा की ओफार्णा थामियं शुआ है क्या रात है अल्मा के बाड़ोगा की जिए फिरमाषन आपको रात है कि उर्टा भी बाड यहा क्यारा था जिदांं झाल गड़ोगा कि यहां की बन्यादी तालीम दीनियात हैं, बच्चे जो पर्मे नकलते हैं, मुझाईर हसनल हमीमी साथ बाता से शुरू करते हैं, और बहुत सारे ऐसे हैं, जो फार्सी में, अर्बी में, अर्दू में बहुत महारत रखते हैं, बच प्रपा सीमान चल परू है, यह सीमान चलकी है सची कहानी, क्या मखवली आवाज है, सुनाता हो मैं आस्रों की बाता है, मारे जानिया ज़त हैं तेरी आवाज है, जबानी, अभी यह हमको होड़ा कह रहे थे, कि अगर तु लड़की होता तो मैं तुझी से शादी करता है, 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 क्या रात है, जाई भाई कर चिस पर क्या बढ़ा थे, बिल्कुल नहीं समझ पाएंगे, अब किस शाइर को खड़ा कर दें, आप नहीं समझ सकते, मैं पढ़ता हो, तकि एक मा है, बेटा परदेश में दर्द बया कर रहा हो, बिल्कुल अब हसी मजाग बंद करें, बिल्कुल मेरे तरफ देखें आपा, सीमान चल का बेटा परदेश में है, मुझाईद भाई, गरीबी देखें, अपनी गरीबी को बयान करना हो, और मा बो अपने बेटे से टेली फोन में जो कहती है, कि आता हो, आता हो, कि जतन से मताली तुझे मेरे बेटे, मुझे ना भुलाना मेरे प्यार बेटे, जतन से मताली तुझे मेरे बेटे, मुझे ना भुलाना मेरे प्यार बेटे, मैं खाती नहीं थी, खिलाती थी तुझे को रहा, मैं सोती नहीं थी, शुलाती तुझे को कि जतन से मताली तुझे मेरे बेटे, मुझे ना भुलाना मेरे प्यार बेटे, मैं खाती नहीं थी, खिलाती थी तुझे को, हासती नहीं थी, शुलाती थी तुझे को, तेरा बाप बीमार है मेरे बेटे, तेरा बाप बीमार है मेरे बेटे, तुही मेरे संसार है मेरे बेटे, परशान मुश्क, मैं है तेरे अपू, तो घर रात आजा, मेरे प्यार बेटे, तेरे बाप को है, तेरे बाप को है, दवाई खिलानी, सुनाता हूँ मैं आसुरों की जबाई, क्या है मेरे बाप, क्या खिलानी, सुनाता हूँ मैं आसुरों की जबाई, आए है दर्द है मेरे बाप, चुभन है, जो रूँ से होते हुए दिनके गहराईएं पर टेक कर दो है, मुजाहिद हसनन हमीवी साहब जब स्रीमान चल एक्स्प्रेस में पकरते हैं, अररिया के लोग जो अररिया से प्रेन में बढ़ते हैं, देखते हैंगे कि धूश धूश करके लोग जाते हैं, पंजाब और दिन्ली के खेतों में काम करने धूश धूश कर गया है, लेकिन जब कोई हमारे यहाँ पर सीमान चल की बस्तियों में किसी की मौत होती है, तो कंदा देने के लिए नौजवान क्यारा कम होता है, और बुजरुग और बच्चे होते हैं हमारे यहाँ पर, यह बेबसी और यह गरीबी है हमारी, यहाँ के नौजवान पर्देश से माबाप अगर इंतकाल करता है, भाई बहन अगर कोई इंतकाल करता है, कफनाने के लिए पैसा तो भेज देता है, लेकिन जनाजे की नमाज में शामिल नहीं होता था, यह दर्द में परता हूं बतो रिखास सुनिएगा, अच्चचा पार, पार करके मोनीका तेलवी साहीबा को देख रहे थे, लेकिन मैं सक्चा ही कहन कर रहा है तो इस दोर का दुमिया यह है कि अभी दोरे जदीद के अंदर नौजवानों के मॉबाइल में हसीनों के नमपर और दूरों के मॉबाइल में हकीमों के नमपर ज्यादाने है आप पड़े बैए तमांग शायरों के जानिब से मुझाइर हसनल हदिरी सायव को एक माला पड़े पता नहीं है कितने अशार इंको याद है कह नहीं सकते हाँ हाफिज है मिलकुली है पशर पड़ता हो ये दर्द को सुनिये गाँ ये अता हो के चले लोग दिल्ली तरे नौ में भरके नहीं बैस्तियों में जवा कोई लड़के अगर कोई मरता है काओ का बंदा नदे पा रहा है जवा कोई गंधा अगर कोई मरता है काओ का बंदा नदे पा रहा है जवा कोई गंधा अगर कोई परता है पीमार लेगो तर्या के कैसे करे पार लेगो यहां आमला रते पर रही है यह जालम हुकूमत नपुछ कर रही है नहीं कोई सड़के नहीं कोई सड़के नहीं कोई पुल है जिधर देखता हूँ तो बिजली भी गुल है यहीं कोई सड़के नहीं कोई पुल है जिधर देखता हूँ तो बिजली भी गुल है यहीं तुक भरी है यहां की कहानी सुनाता हूँ मैं आसों की जुबानी अगर आपको नजब सच्ची लगी हो तो इस बार तालियों बजाएं अब मैं वो बंद परने जा रहा हूँ एक नौजवान का पीरा है और जितने भी नौजवान है उन तमाम लोगों की नुमाहिंदगी हो रही है इस बंद में मुजाईद हसनेन हभीवी साहब अक्मल बल्रामपुरी साहब असत बस्तवी साहब मुंबई में रहते हो आप पेश्कर नौजवानों को देखने होगे कि हमारे विहर के नौजवान होते हैँ बहुत मेंदक करके फैसा कमा करके आता आया गर बहन की शादी कराता है या खुद śादी करता है और शादी करने का एक हटा भी नहीं गुज़रता माजिद भाई निरंजन सिंग साहिफ और वह नई-नविली िुल्हन के विस्टर को छोड़ने पर मजबूर को जाता है। उस नई नवेशित त successor की मेंती का रण्ठीता भी नहीं होता वो परदेश जाने पर मजबूर हो जाता है गुर्बत की मारी जिंदगी उसे घर में रहने नहीं देती वो परदेश जाता है तो अपनी बीवी से जब गुफ्तगू करता है कि अब मैं नहीं रहूंगा अब मैं परदेश चला जाऊंगा मेरे पास पैसे उसे नहीं है मैं दमा का जाकर के माबाद के लिए भी पैसा भेजूँगा और तुमारे लिए भी भेजूँगा मिया बीबी के दर्मियान में जो गुपतबू होती है वो एक पीरा एक दर्ध है तबरेज हाश्मी की सबानी सुन लिजी के अभी शाती करिके मैं तुलहद को लाया सही से न सुसराल को देख पाया सुन दो लो जो लो मैं कहता हूँगी यह मुशारा होते रहे यह सियासी काइदाई काइदीन वेट के लिए आपको लर्वाते रहेंगे लेकिन मैं चाता हो कि सीवान चल की बस्तियों में अगर कोई काम हो तो तालीम पर काम हो जब आप तालीम याफ़ता हो जाओगे तो पूरी दुनिया आपके ठोगरों पे होगी आप यह चाल लिए तालीम हासिल करों दोस्तों कि अभी शादी करके मतुलहर को लाया सही से नसुसराल को देख पाया महंदी की लाली नफी की हुई है मेरी भी भी मुझसे यह कहने लगी है महंदी की लाली नफी की हुई है मेरी भी भी मुझसे यह कहने लगी है मरहने नफाओ कि तेरे बिना अबे मचने नफाओ कि तेरे बिना अबे कि करीबी मुझे घर मन रहने न देती कभी चैंग सो मुझे कुस्सों न देती खुदाया खुदाया अदाकर हसी जिन्दगानी यह सीमान चटकी है सची कहानी क्या सिमान चल की नुमाइंदगी की है भई यह सीमान चल के भई और लंग का आखरी बंद पढ़ता हूं दोस्तों इस बंद में कॉन माइशा नहीं चाहती है कॉन माइश नहीं चाहती है कि मेरा बेटा डॉक्त्र बने इंजिनेर बने कौन बाप ऐसा नहीं चाहता कि मेरा भी बेटा पढ़ाके कि मास्टर बने इंजिनियर बने डॉक्टर बने लेकिन गुर्बत की मारी जिन्दगी वो नन्ने से फूल से बच्चे को परदेश जाने पर मजबूर कर देता है जो मा वो बेटा जो थोड़ा सा दूर जाता है तो कलेजा फट जाता है बेटे को चाकर के लपक पकरती है और के कंदों पे किताबों का बक्सा होना चाहिए जिनको इसकूलों और पाथशालाओं में होना चाहिए जिनको मदकबों और मदर्सों में होना चाहिए वो बच्चा गुर्बत की मारी जिन्दगी के वजह कर दिल्ली के होटलों में जाकर के पोच्छा लगाता है को बढ़न करने वाला कौन होगा इसलिए तबरेज हाश्मी हर्व शायरे से मुटालबा करता है सीमान चल के वादियों के लोगों से कि तालीम को आम करो और अपने बच्चों को पढ़ाओ बच्चा जब पढ़ जाएगा पढ़ लेगा तो मुझाहिद हसनेन हभी जैसा कर सकता है असर बस तभी जैसा नुमाइंदा शायर बन सकता है और दोक्तर और इंजिनियर भी बन सकता है इसलिए मैं चाता हूं सीमान चल वालो अपने बच्चों को पढ़ाओ जब पढ़ा लेगे तो यकिनां सीमान चल में खुद बखुद खुशा लिया जाएगी आखर कोई जा के कोई जा के पंजाब में चल रहा है कोई जा के गुजराद में गल रहा है कोई जा के पंजाब में चल रहा है कोई जा के गुजराद में चल रहा है वे मासूम बच्चा वे नन्ना सब प्यारा वे शहरे में फिरता है अब मारा मारा कहीं हो जरू में लगाता है पोछा कहीं खेत में वो उठाता है पोछा और खुदाया खुदाया अताकर हसी सिंदगानी यसी मात चल की है सची कहानी टाया खाँए अताकर खुदाया लगात्र कार्ण तत्वित्न जीजी बशी को वैल करणे था है यह में दիूप आग़ प्रुमांतिक पड़ने के लिए बोलना है मौनमन तजीर सा बहुत रुमांतिक आदमी खुद है वहाँ कर देंके बेठे हुए हमाशा है वह बड़ तुम्हार पसंदिता अब तुम्हूर पर्माएं सब शायरों में सबसे बड़ा शायर महीश है काम याँ अच्छा है जल छोर बाहाना मानं भेले चहरा तो दो खाने आ जाना है ऑजाना आखरी पर रहार आप के नव की नोजवानों माने चेहरा तो दीखाने आजाना मिलने के एरादे से छत पे, हां मिलने के एरादे से छत पे कपोड़ों को सुखाने आजाना मिलने के एरादे से छत पे कपोड़ों को सुखाने आजाना वो जो तुरा कंगन छत पे बजाना था मेरे बुलाने का एक बहाना था और बीद गया लेकिन वो भी जमाना था और वो भी दिवानी थी मरी दिवाना था चल छेर बहाना चल छेर बहाना मान बिले चेहरा तो दिखाने आजाना और मिलने के एरादे से छट पे कपोड़ों को सुखाने आजाना मिलने के एरादे हमिलने के एरादे से छट पे कपोड़ों को सुखाने आजाना बहा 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 इता माता लेकिन शाइरात के रवी भी है यह आप तमाम आराम खुश नसीब दिए होने वाली कि नसीब के है जख्म बाड़ा सीने में मेरे छूटे ना तबीबाओं से हर्गिज है जख्म बाड़ा सीने मेरे जख्म बाड़ा सीने मेरे छूटे ना तबीबाओं से हर्गिज हर हातों में लिए तू मरहम को चुप के से लागाने जल छोर भाण बाड़ फिले चेहरा तो दिखाने आ जाना और मिलने के एरादे से छट पे कपरों को सुखाने आजाना और आकरी शेर मुझाहिद हसनन हमी भी सबरे साथ मेरे जब से एक शेर मचल गया कि वो जो तेरा कंगन छट पे बजाना था मेरे बुलाने का एक बहाना था और बीद गया लेकिन वो भी जमाना था और वो भी दिवानी थी मरी दिवाना था आजाना और मिलने के एरादे से छत पे कपड़ों को सुखाने आजाना मिलने के एरादे हमिलने के एरादे से छत पे कपड़ों को सुखाने आजाना ये शे finely हमेंぎ साइब हैब है ये तबीज बी टापसे मैं शेत बड़ना है और हम सब के हडिए भी है ये भी बता रही है और दितके खारीम बावावड भावन्बाचा ङॉड माचा, आ भावड़ना लेकिन शाइरात के रاकी भी भावन नहीं है के है जखम बाड़ा सीने में मेरे खुझीब को दहुत पसंद है इनके लिए बार जोरदार तालिया बजा है के है जखम बाड़ा सीने मेरे छुट ना तबीबां से हर गिज खुट ना तबीबां से हर गिज र हातों ने लिये तू मरहम को हाथों में लिए तू उमर हम तो चुप के से लागाने कि बेरुखी को दूर कीजिये कि बेरुखी को दूर कीजिये हम से आखे चाहिए कि बेरुखी को दूर कीजिये हम से आखे चाहर कीजिये हम से आखे चाहर कीजिये और हम रहेंगे साथ हर गड़ी हम पे देपांगी दिये हम रहेंगे देपांगी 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 और मजवान दोस्तों दिले पढ़ता हूँ और सुनना दोस्तों जोने फ्रेस्बूक वाडशब चलाते हो रात-रात भेजगे रहते हो तेली पर नाद से चित्के बाता है वो दोर से घुजर रहा हूँ इसने पर रहा हूँ कि हम जगे है कि हम जगे है रात-रात भेज़ जानियाद करके आद भेज़ आई है कि हम जगे है रात-रात भेज़ जानियाद करके आपको हम जगे है रात-रात भेज़ जानियाद करके आपको हर कसम ये आपको मेरी अबना इंतशार थी हा भाई वा बहुत अच्छे भाई आपको हाशनी बहुत भी जानियाद करके आपको मेरी अगने तुशार कीजिए ये मुक्याजी अभी बहुत दोरा मुशारा कराए थे बाई सी में और उन्हों पाँच हजार रुपे नाम दिया है उनके लिए पार तानिया बजार है बेरखी कदूर कीजिए हमसे आखे चार कीजिए पेरखी कदूर कीजिए हमसे आखे चार कीजिए हमसे आखे चार कीजिए हम रहेंगे साथ हर घड़ी हम पे तबार कीजिए हम रहेंगे साथ हर घड़ी हम पे तबार कीजिए आप गजल का बहुती खुबसूरत शेयर और आफिर शेयर पर रहेंगे आप भी चास खुबसूरत नहीं करेंगे आप भी बहुत खुबसूरत है शुक्रिया आप के बेकरारी के बेकरारी के बेकरारी मेरी पढ़ गई क्या बात है बेकरारी मेरी पढ़ गई के आपकी अदाए देखे के बेकरारी के बेकरारी मेरी पढ़ गई आपकी अदाए देखे के बेकरारी के बेकरारी के बेकरारी मेरी पढ़ गई आपकी अदाए देखे के आपकी अदाए देखे के आपकी अदाए देखे के आपकी अदाए देखे थोड़ा इंतिजार कीजिए बेकरारी मेर पर गई आपकी आदाएं देखके आपके बनाएंगे खसर बोरा इंतिजार की मज़ा के साथ साथ हाल आगिया लेकित्क आतीद कीजिए